नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे कक्षा 12 का एक टॉपिक लेन्स से प्रतिबिंबों का निर्माण। दोस्तों सर्वप्रथम हम यहाँ पर देखेंगे उत्तल लेंस से प्रतिबिंबों का निर्माण, तत्पश्चात हम अवतल लेंस से प्रतिबिंबों का निर्माण यहाँ पर देखने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर हम उत्तल लेंस से अनंत दूरी पर वस्तु रखेंगे, फिर वस्तु को अनंत दूरी से पास में लेकर आएंगे और पास में लाते लाते हम उसके प्रकाशीय केंद्र की ओर वस्तु को ले जाएंगे और हम यहाँ पर देखेंगे कि जब वस्तु को अनंत से अलग-अलग स्थानों पर रखते हुए प्रकाशीय केंद्र की ओर लाते हैं तो वस्तु है उसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, उसकी प्रकृति क्या होगी, वास्तविक बनेगा या उल्टा बनेगा। इसके साथ में यहाँ पर वास्तविक उल्टा देखेंगे, आभासी या सीधा भी यहाँ पर हम देखने वाले हैं दोस्तों। तो हम अलग-अलग स्थितियों पर वस्तु को रखेंगे और उनसे बने प्रतिबिंब का किरण आरेख यहाँ पर देखने वाले हैं, उसकी प्रकृति हम यहाँ पर देखने वाले हैं दोस्तों। तो सर्वप्रथम हम दोस्तों वस्तु को, पहला पार्ट है हमारे पास में उत्तल लेंस से प्रतिबिंबों का निर्माण, और इसमें भी हम जब वस्तु कहां पर मौजूद हो, जब वस्तु अनंत पर हो, वस्तु कहां पर मौजूद है दोस्तों, अनंत पर स्थित है। यदि वस्तु अनंत पर है तो प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, प्रतिबिंब के लिए जो किरण आरेख है दोस्तों वो क्या होगा, वो यहां पर आप लोगों के सामने मैं बता रहा हूं। यह है दोस्तों इस लेंस की मुख्य अक्ष, और मुख्य अक्ष के यदि अनंत पर जब प्रकाश मतलब वस्तु होती है तो वहां से आने वाली प्रकाश की किरणें समांतर हो जाती है। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो वस्तु है वो अनंत पर रखी हुई है और उस वस्तु के किसी एक बिंदु से चलने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी, और मुख्य अक्ष के यदि वो समांतर है या जो प्रकाश की किरणें हैं दोस्तों वो समांतर हो जाती है। कैसे हो जाएगी दोस्तों, समांतर। और यहाँ पर हम इन प्रकाश किरणों को ले रहे हैं मुख्य अक्ष के समांतर, और मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो फोकस बिंदु से होकर गुजरेगी। कहां से होकर गुजरती है, फोकस बिंदु से होकर गुजरती है। तो देखिए दोस्तों यहां पर ये जो प्रकाश की किरणें हैं इस बिंदु पर आकर वास्तव में मिल रही है। तो प्रतिबिंब का मैं यहां पर स्वरूप प्रतिबिंब बन रहा है, प्रतिबिंब का स्वरूप। इस स्वरूप के अंदर हम यहाँ पर देखेंगे कि जो प्रतिबिंब है वो कहाँ पर बनेगा। तो दोस्तों प्रतिबिंब एफ पर बन रहा है। प्रतिबिंब की जो स्थिति है वो कहाँ पर है? एफ पर बन रहा है। वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है। प्रतिबिंब कैसा है? वास्तविक। वास्तविक प्रतिबिंब दोस्तों कैसे होंगे? उल्टे। वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टा होता है और आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधा होगा। यहां पर जो प्रतिबिंब है उसका जो आकार है वो होता है दोस्तों बिंदुवत, एक बिंदु के समान होता है, बिंदुवत इसका आकार होगा। तो यह है दोस्तों इस प्रतिबिंब का स्वरूप। फोकस बिंदु पर बनेगा, वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और बिंदुवत बनता है। अब हम यहां पर बी पार्ट, अब वस्तु हम रखेंगे अनंत और टू एफ के मध्य। जब वस्तु दोस्तों कहां पर रखी हो? जब वस्तु अनंत व टू एफ के मध्य हो, अनंत और टू एफ के बीच में यदि वस्तु स्थित होती है तो उसका जो प्रतिबिंब है दोस्तों कहां पर बनता है? ये हमारे पास में है दोस्तों उत्तल लेंस। उत्तल लेंस ये है दोस्तों हमारे पास में उत्तल लेंस और ये है इसकी मुख्य अक्ष, इसका फोकस बिंदु ये है टू एफ और हम वस्तु को रखेंगे इससे भी परे, इससे दूर, जो कि वस्तु रखी हुई है अनंत और टू एफ के मध्य, अनंत से या हम कह सकते हैं टू एफ से भी दूर। तो देखिए दोस्तों एक प्रकाश की किरण तो मुख्य अक्ष के समांतर हम आपतित करवा देंगे, दूसरी वाली प्रकाश की किरण को आप फोकस बिंदु से होकर आपतित करवा दीजिए, या आप जो प्रकाश की किरण है इसको आप आपतित करवा सकते हैं ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए भी। तो मैं यहां से जो प्रकाश की किरण है इसको ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए आपतित करवा रहा हूं। तो ऑप्टिकल सेंटर से आपतित होने वाली जो प्रकाश की किरण है वो बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती है। और देखिए दोस्तों ये वाली जो प्रकाश की किरण है वो यहां से अपवर्तित होकर इस एफ से होकर गुजरेगी। ये एफ है और इस तरफ भी दोस्तों एफ और टू एफ यदि हम लें तो जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो एफ और टू एफ के मध्य बनेगा, उल्टा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा, वास्तविक बनेगा। ये प्रकाश की किरणें वास्तव में मिल रही है तो जो प्रतिबिंब है दोस्तों वास्तव में बनता है। तो प्रतिबिंब कहां पर बन रहा है? प्रतिबिंब की जो स्थिति है वो है एफ व टू एफ के मध्य। प्रतिबिंब दोस्तों कहां पर बना?
एफ और टू एफ के मध्य। प्रतिबिंब दोस्तों कैसा है? वास्तविक। और वास्तविक प्रतिबिंब कैसे होते हैं? उल्टे। वास्तविक प्रतिबिंब दोस्तों उल्टे होते हैं और इसका जो आकार है वो वस्तु से छोटा है, वस्तु से छोटा है, छोटा कह सकते हैं या वस्तु से छोटा हम बता सकते हैं दोस्तों। तो ये थी दूसरी स्थिति जहां पर हमने वस्तु को रखा। अब दोस्तों हम वस्तु को रखेंगे टू एफ पर। तीसरा इसका जो पार्ट है वो दोस्तों क्या है कि जब वस्तु जब वस्तु टू एफ पर रखी हो, अब की बार हमने वस्तु को कहां पर रखा है? टू एफ पर रखा है। तो देखिए दोस्तों प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी वो यहां से आप लोग समझ लेंगे। ये हमारे पास में है इसकी मुख्य अक्ष, ये है एफ और ये है दोस्तों इसका टू एफ। अब यहां पर हमने कोई वस्तु रख ली है ए बी और बिंदु ए से चलने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होगी और मुख्य अक्ष के पश्चात ये यहां से इस तरफ भी इसका जो फोकस बिंदु होता है वहां से होकर गुजरती है और इस तरीके से यहां से ऐसे जाएगी। और यहां पर आप देखेंगे दोस्तों कि ऑप्टिकल सेंटर से होकर जाने वाली जो प्रकाश की किरण है वो बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती है, इस तरीके से सीधे ही निकल जाएगी। ये है हमारे पास में ए डैश, ये है दोस्तों बी डैश और ये है इसका फोकस बिंदु एफ और जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो भी टू एफ पर ही बनेगा। एक बार देख लेंगे दोस्तों, नियम कायदों का पालन करना है आप लोगों को कि नियम कायदे आपके पास में है तीन, कि यदि मुख्य अक्ष के समांतर यदि कोई प्रकाश की किरण आपतित होती है तो वो फोकस बिंदु से होकर जाएगी। यहाँ पर भी मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली प्रकाश किरण फोकस बिंदु से, यहाँ पर भी मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली जो प्रकाश किरण है वो फोकस बिंदु से होकर गुजरती है। दूसरा नियम यही है कि ऑप्टिकल सेंटर से गुजरने वाली प्रकाश किरण बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती है। जो जैसा कि ये वाली प्रकाश की किरण बिना विचलित हुए सीधे ही निकल रही है, इसमें भी ये वाली प्रकाश की किरण बिना विचलित हुए सीधे ही निकल रही है। अब यहां पर आप देखेंगे दोस्तों जो प्रतिबिंब है तीसरी वाली स्थिति में वो टू एफ पर बन रहा है, उल्टा बन रहा है, वस्तु के बराबर बन रहा है और वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। तो पहले तो हम बात करें प्रतिबिंब की स्थिति, तो प्रतिबिंब बनेगा दोस्तों टू एफ पर। प्रतिबिंब कहां बना है? टू एफ पर।
जो प्रतिबिंब होता है दोस्तों वो होता है वास्तविक, और वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टे होते हैं दोस्तों। वास्तविक प्रतिबिंब कैसे होंगे? उल्टे। और जो प्रतिबिंब यहां पर बनेगा वो वस्तु के बराबर बनने वाला है। जितनी वस्तु का आकार है उतना ही प्रतिबिंब का आकार यहां पर रहने वाला है। तो ये थी दोस्तों उत्तल लेंस की तीन स्थितियां। इसके बाद में हम देखेंगे चौथी स्थिति। दोस्तों अब यहां पर हम चौथी स्थिति देखेंगे। चौथी स्थिति में जो वस्तु है वो हम F और 2F के मध्य रखेंगे। जब वस्तु F व 2F के मध्य स्थित हो, F और 2F के मध्य यदि हम वस्तु को रख दें तो प्रतिबिंब कहां पर बनेगा। ये हमारे पास में है दोस्तों उत्तल लेंस और यह है इसकी मुख्य अक्ष, ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये F है और ये है दोस्तों 2F। हम वस्तु को रख रहे हैं इन दोनों के मध्य में, ये हमने रख दी है वस्तु ए बी। अब हम वस्तु के बिंदु ए से दो प्रकाश की किरणें इस लेंस के ऊपर आपतित करवाएंगे और उन्हीं नियमों का पालन करवाना है कि एक तो मुख्य अक्ष के समांतर आप आपतित करवा सकते हैं, ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए आपतित करवा सकते हैं, फोकस बिंदु से होते हुए आप आपतित करवा सकते हैं। तो अपवर्तन के पश्चात जो प्रकाश की किरणें हैं जिस भी बिंदु पर मिलती है वहीं पर एक का प्रतिबिंब बन जाएगा। हम सर्वप्रथम दोस्तों जो प्रकाश की किरण है उसको मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर यहां पर आपतित करवा देते हैं। और दोस्तों हम जानते हैं कि मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली जो प्रकाश की किरण है वो अपवर्तन के पश्चात फोकस बिंदु से होकर गुजरती है। यहां पर भी देखिए दोस्तों, दूसरी वाली जो प्रकाश की किरण है उसको मैंने यहां पर आपतित करवाया है ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए, और ऑप्टिकल सेंटर से आपतित होने वाली जो प्रकाश की किरण है वो बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती है दोस्तों। तो ये है हमारे पास में F और ये है 2F, और यहां से जहां पर भी ये मिलती है वहीं पर हमारे पास में वस्तु ए का बिंदु एक का प्रतिबिंब ए डैश, ये आ गया हमारे पास में बी डैश। तो ये जो ए बी वस्तु है इसका वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, उल्टा बनता है, वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है और 2F से परे बनता है। तो दोस्तों ये बन रहा है हमारे पास में प्रतिबिंब। तो यहां पर देखिए दोस्तों प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, टू एफ से परे, परे का मतलब हो गया दूर, इधर भी टू एफ से दूर की ओर ये प्रतिबिंब बनता है दोस्तों। और जो प्रतिबिंब है वो यहां पर भी दोस्तों प्रतिबिंब वास्तविक ही बन रहा है। और वास्तविक प्रतिबिंब कैसे होते हैं? उल्टे। तो ये भी प्रतिबिंब दोस्तों उल्टा प्राप्त हो रहा है। इसका जो आकार है वो कितना होता है? वस्तु से बड़ा, वस्तु से बड़ा होता है। तो जो प्रतिबिंब है टू एफ से परे वास्तविक और वस्तु से बड़ा प्राप्त होता है दोस्तों। अगली जो हमारे पास में स्थिति है वो क्या है समझ लेंगे। ई पार्ट कि जब वस्तु, जब वस्तु एफ पर स्थित हो, एफ पर स्थित हो, हम वस्तु को अनंत पर रखा, फिर अनंत से थोड़ा सा इधर लाए, फिर टू एफ पर रखा, फिर टू एफ और एफ के बीच में रखा, अब एफ पर रखेंगे और अगली स्थिति में एफ और ओ के बीच में रखेंगे दोस्तों। तो यहां पर दोस्तों हम वस्तु को रख रहे हैं अनंत, सॉरी वस्तु को रख रहे हैं एफ पर, तो इसका प्रतिबिंब कहां पर बनता है वो अब यहां पर देखने वाले हैं दोस्तों। ये है हमारे पास में उत्तल लेंस, ये उत्तल लेंस है और यह है इसकी मुख्य अक्ष। दोस्तों यदि हम वस्तु को रख दें एफ पर, ये एफ है, हमने वस्तु रख दी है ए बी, ये है टू एफ, तो ऐसे चलने वाली दो प्रकाश की किरणें हम यहाँ पर लेंगे। एक प्रकाश किरण को मुख्य अक्ष के समांतर आपतित करवा देंगे, दूसरी वाली प्रकाश किरण को हम ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए आपतित करवा देंगे। ये ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई जो आपतित होने वाली प्रकाश की किरण है वो बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती है। और दूसरी जो प्रकाश की किरण है दोस्तों वो ऑप्टिकल सेंटर से आपतित होगी और ये इसी तरीके से चलती चली जाएगी और ये दोनों जो प्रकाश की किरणें हैं वो अनंत पर जाकर मिलती है। मैं यहाँ पर इन दोनों को डॉट डॉट करके एक बिंदु पर मिलता हुआ दिखा रहा हूँ। यहाँ पर भी डॉट डॉट करके यहाँ पर जो प्रतिबिंब है उसका ए डैश बी डैश ये दिखा रहा हूं दोस्तों। ये डॉट डॉट का मतलब है बहुत आगे, मतलब अनंत पर जाकर ये आपस में मिलती है और वास्तव में यदि मिलती है तो जो प्रतिबिंब होगा दोस्तों वो वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो जो वस्तु है वो आपने रखी है एफ पर, तो जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो यहां पर इस स्थिति में प्रतिबिंब बनेगा अनंत पर। प्रतिबिंब कहां बनेगा? अनंत पर। वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त होता है। और वास्तविक प्रतिबिंब कैसे होते हैं दोस्तों? उल्टे।
और ये जो प्रतिबिंब है वो बहुत बड़ा बनेगा, वस्तु से काफी बड़ा, बहुत बड़ा हम कह सकते हैं दोस्तों। तो ये थी दोस्तों जब हमने वस्तु को एफ पर रखा तो उसके लिए किरण आरेख। अब हमारे पास में उत्तल लेंस के लिए जो अंतिम स्थिति है कि जब वस्तु एफ और ओ के मध्य हो, जब वस्तु एफ व ओ के मध्य हो, एफ और ओ के मध्य यदि वस्तु स्थित होती है तो प्रतिबिंब कहां पर प्राप्त होगा दोस्तों। ये हमारे पास में है दोस्तों उत्तल लेंस और ये है इसकी मुख्य अक्ष। यहां पर यह है दोस्तों एफ और यह है दोस्तों टू एफ। हम अब की बार वस्तु को रखेंगे ऑप्टिकल सेंटर तथा फोकस बिंदु के मध्य, फोकस बिंदु तथा ऑप्टिकल सेंटर के मध्य हम वस्तु को रखेंगे। ये हमने वस्तु रख दी है ए बी। इसकी मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली जो प्रकाश की किरण है वो फोकस बिंदु से होकर जाएगी। कहां से होकर गुजरती है दोस्तों? फोकस बिंदु से। और जो ऑप्टिकल सेंटर से होकर गुजरने वाली जो प्रकाश की किरण है वो बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती है दोस्तों। तो यहां पर आप देखेंगे कि ऑप्टिकल सेंटर से गुजरने वाली प्रकाश किरण तो बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाएगी और जो फोकस बिंदु से होकर आपतित होती है, जो मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है, वो फोकस बिंदु से होकर चली जाएगी, इस तरीके से जाएगी, एफ से होती हुई चली जाएगी। यहाँ पर इन दोनों का मुंह खुला हुआ है, ये आगे जाकर किसी भी स्थिति में वास्तव में नहीं मिलती। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस स्थिति में इसका जो प्रतिबिंब है वो वास्तविक प्रतिबिंब नहीं होगा। यदि हम इस प्रकाश किरण को पीछे की ओर बढ़ाएं तो इस तरीके से बढ़ा सकते हैं। इस वाली प्रकाश किरण को भी यदि मैं पीछे की ओर बढ़ाता हूं तो ये एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है और जिस बिंदु पर यह मिलती हुई प्रतीत होती है वहीं पर इस बिंदु ए का आभासी प्रतिबिंब बनेगा ए डैश। देखो ये ऐसे चली दोनों प्रकाश की किरणें वास्तव में तो नहीं मिलती, बट इस जगह पर मिलती हुई प्रतीत होती है, तो ए का प्रतिबिंब ए डैश बन गया। इससे मुख्य अक्ष पर लंब डालेंगे तो हमारे पास में आ गया बी डैश। तो यहां पर देखिए दोस्तों जो प्रतिबिंब है वो वस्तु की ओर ही बनता है, वस्तु से बड़ा बनता है, आभासी बनता है, सीधा बनता है। तो जो प्रतिबिंब है दोस्तों कहां पर बनेगा? वस्तु की ओर।
वस्तु की ओर ही प्रतिबिंब प्राप्त होता है। जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो बनेगा यहाँ पर आभासी, आभासी कह सकते हैं आप इसको, आप काल्पनिक भी कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर प्रकाश की किरणें वास्तव में नहीं मिलती। जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो सीधा प्राप्त होता है, ए बी में ए ऊपर तो ए डैश बी डैश में भी ए डैश ऊपर, तो सीधा प्राप्त होता है, वस्तु से बड़ा प्राप्त होता है दोस्तों। तो ये थी हमारे पास में उत्तल लेंस की अंतिम कंडीशन जिसमें हमारे को आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है, काल्पनिक प्रतिबिंब प्राप्त होता है। अब इसके बाद में हम देखेंगे दोस्तों अवतल लेंस से। दोस्तों अब हम बी पार्ट यहां पर देखेंगे अवतल लेंस से प्रतिबिंबों का बनना। इससे ठीक पहले हमने देख लिया है उत्तल लेंस से प्रतिबिंबों का निर्माण, छह स्थितियां देखी। अब उसके बाद में हम देखेंगे अवतल लेंस से प्रतिबिंबों का बनना। दोस्तों इसमें हमें दो ही कंडीशन देखने वाले हैं, जब वस्तु अनंत पर हो। पहली कंडीशन कौन सी है? जब वस्तु अनंत पर हो, जब वस्तु अनंत पर स्थित हो। जब वस्तु अनंत पर स्थित होती है तो दोस्तों प्रतिबिंब कहाँ बनता है, कैसा बनता है, वो हम देखेंगे कि ये हमारे पास में है अवतल लेंस और ये है इसकी मुख्य अक्ष। और देखिए दोस्तों यदि वस्तु अनंत पर रखी हुई है तो वहां से चलने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो इसकी मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। अनंत पर रखी वस्तु से चलने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो इसकी मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। तो यहां से अनंत से आने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है, उनको हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। तो यहां से चलने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं दोस्तों अवतल लेंस के द्वारा अपसरित कर दी जाती है, फैला दी जाती है। मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें अपवर्तन के पश्चात द्वितीय फोकस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है। तो ये वाली प्रकाश की किरण तो इधर इस तरीके से फैल जाएगी और ये वाली जो प्रकाश की किरण है दोस्तों वो इस तरीके से फैल जाती है। तो दोस्तों ये दोनों प्रकाश की किरणें आपस में कहीं पर भी मिलने की इनकी संभावना नहीं है। तो इनको जब पीछे बढ़ाते हैं तो जिस बिंदु पर ये मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है वहीं पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो वस्तु का प्रतिबिंब दोस्तों एफ पर बनेगा। तो जो प्रतिबिंब है उसका स्वरूप अब यहां पर हम देखने वाले हैं।
जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो एफ पर बनता है। कहां पर बनेगा? एफ पर बनेगा। और दोस्तों ये प्रकाश की किरणें वास्तव में नहीं मिल रही, तो जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो आभासी प्राप्त होता है, आभासी प्रतिबिंब। और दो आभासी प्रतिबिंब उल्टे होते हैं। आभासी प्रतिबिंब कैसे होंगे? उल्टे होंगे। यहां पर आप ये भी समझ लेंगे कि जो प्रकाश की किरणें हैं एक छोटे से बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, तो ये जो प्रतिबिंब है उसका आकार बिंदुवत होगा। विद्यार्थियों यहां पर समझ लेंगे हम कि जो प्रतिबिंब है उसका आकार बिंदुवत आकार का होगा। तो प्रतिबिंब की जो साइज है वो होगी बिंदुवत। प्रतिबिंब का जो आकार है विद्यार्थियों बिंदुवत आकार का प्रतिबिंब यहां पर बनेगा। फिर इसमें हम दूसरी स्थिति देखने वाले हैं कि जब वस्तु अनंत, जब वस्तु अनंत और ओ के मध्य हो, अनंत व ओ के मध्य हो, अनंत और ओ के बीच में यदि हम वस्तु को रख दें तो प्रतिबिंब कहां पर बनेगा वो देखने वाले हैं दोस्तों। ये हमारे पास में है अवतल लेंस, हमने यहां पर कोई वस्तु रख दी तो इसकी मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली जो प्रकाश की किरण है वो अपवर्तन के पश्चात फोकस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है। दूसरी वाली प्रकाश की किरण को हमने इसके ऑप्टिकल सेंटर से आते हुए गुजरते हुए आपतित करवा दिया है, तो ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली प्रकाश की किरण बिना विचलित हुए सीधे ही निकल जाती। ये दोनों प्रकाश की किरणें आपस में कहीं पर भी वास्तव में नहीं मिलती, तो जब इनको पीछे बढ़ाते हैं तो ये एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है दोस्तों। और जिस बिंदु पर ये मिलती हुई प्रतीत होती है वहीं पर ही हमारे को इस वस्तु के बिंदु ए का प्रतिबिंब, इसको पीछे बढ़ाएंगे तो यहाँ, इसको पीछे बढ़ाएंगे तो यहाँ इस बिंदु पर ये मिलती हुई प्रतीत होती है, तो ए का प्रतिबिंब यहाँ पर बन जाएगा ए डैश, ये बी डैश, ये है हमारे पास में फोकस बिंदु। तो यहाँ पर भी दोस्तों जो प्रतिबिंब है वो आभासी ही बनता है, वस्तु से छोटा बनता है, सीधा बनता है और एफ और ओ के मध्य बनता है। तो प्रतिबिंब का जो स्वरूप है दोस्तों क्या है, एफ व ओ के मध्य इसके Prtibimb ka nirman होता है। यहां पर भी जो प्रतिबिंब है दोस्तों वो आभासी होता है। आभासी प्रतिबिंब सदैव, यहां पर हमने गलत कर दिया दोस्तों, आभासी प्रतिबिंब सदैव कैसे होंगे, सीधे। तो यहां पर भी आभासी प्रतिबिंब कैसे होंगे, सीधे होते हैं दोस्तों। इसका आकार है वस्तु से छोटा होगा, वस्तु से छोटा Prtibimb ka nirman होता है दोस्तों।
यहां पर एक चीज एक बार फिर से क्लियर कर लेंगे कि जो आभासी प्रतिबिंब होते हैं वो सदैव सीधे होंगे और वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टे होते हैं। वो हमने बाय मिस्टेक यहां पर क्या लिख दिया था, उल्टा लिख दिया था। आभासी प्रतिबिंब सदैव क्या होते हैं दोस्तों, सीधे होते हैं। और यहां पर भी आभासी प्रतिबिंब बनता है जो कि क्या है, सीधा है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो ये था दोस्तों अवतल लेंस से प्रतिबिंबों के निर्माण की दोनों स्थितियां। इस वीडियो में हमने देखा कि अवतल लेंस और उत्तल लेंस से Prtibimbo ka nirman. आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।